वर्तमान में जिन बीमारियों की अधिकता आपके पशुशाला में या आपके पशुओं में पाई जा रही है, उसमें थनैल या मस्टाइटिस, ये एक ऐसी बीमारी है जो आपके रख रखाव से सीधा इसका संबंध है। तो हमें ये ध्यान देना है कि अपने पशुओं के, खास करके ऑर्गेनाइज्ड डेयरी फार्म में आप अपने पशुओं का नियमित अंतराल पर मस्टाइटिस के लिए जो कैलिफोर्निया मस्टाइटिस टेस्ट होता है या सोमैटिक सेल काउंटर एक इक्विपमेंट है जिससे आप अपने पशुओं के दूध की नियमित जांच कर सकते हैं और उसके, उससे आपको ये पता लगेगा कि आपके पशुओं में थनैल रोग होने की संभावना है कि नहीं। अगर आप जांच करते हैं तो प्रारंभिक अवस्था अर्थात सब क्लिनिकल स्टेज मस्टाइटिस से ही आप अपने पशुओं को थनैल रोग से बचा सकते हैं। और थनैल होने पर खास करके स्ट्रेप्टोकोकस पायोजिनस, स्टेफाइलोकोकस ऑरियस या कॉर्नीबैक्टीरियम या स्यूडोमोनास, इसके द्वारा जो थनैल होता है इससे आपके पशुओं में काफ़ी क्षति होती है। अगर उसका एक थन या दो थन जिसमें थनैल की संभावना हुई या थनैल हुआ, अगर प्रारंभिक अवस्था से चिकित्सा नहीं की जाए, क्योंकि जो प्रारंभिक चिकित्सा हम लोग पहले से करते आ रहे हैं उसमें जो कमी है कि अब वो उन वो जो है वो उसमें जो रेसिस्टेंट डेवलप कर गया है बैक्टीरिया में, तो उसके लिए हमें करना क्या है कि अगर आप टेस्ट कर लेते हैं और उसमें आपको कहीं भी पॉजिटिव आता है तो कल्चर सेंसिटिविटी, या अगर मस्टाइटिस हो चुका है, थनैल हो चुका है, तो कल्चर एंड सेंसिटिविटी टेस्ट करा लें। अर्थात एक स्टरलाइज टेस्ट ट्यूब में हम उस अफेक्टेड क्वार्टर का दूध निकालें और उसे कल्चर करा लें। कल्चर कराने के बाद सेंसिटिविटी टेस्ट होता है, जिसके पश्चात आपको ये पता लगेगा कि कल्चर सेंसिटिविटी के माध्यम से कि कौन सा बैक्टीरिया है और वो किस दवा से सेंसिटिव है। तो जो सेंसिटिव दवा है उसका इस्तेमाल करने से, खास करके अभी बाज़ार में जो दवाएं उपलब्ध हैं जिसका ट्रेंड ज़्यादा आता है, उसमें सेफ्टोजॉक्सिम या सेफ्ट्रियाजोन, टेजोबैक्टम या एमोक्सिसिलिन, साल्बैक्टम, ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम एंटीबायोटिक्स का प्रयोग करने से या सेफेपराजोन, सेफेपराजोन साल्बैक्टम का इस्तेमाल हम करते हैं, सेफेपराजोन टैजोबैक्टम का इस्तेमाल करते हैं, या फिर क्विनोलोन में जो थर्ड या फोर्थ जनरेशन का एंटीबायोटिक्स है उसका इस्तेमाल करते हैं, तो थनैल में इनिशियल स्टेज से ही अगर इस्तेमाल करने के बाद ये बीमारियां पूरी तरह से ठीक हो जाती हैं। और इसका इस्तेमाल करने से आपके पशुओं में थनैल, जिससे कि उत्पादकता की कमी होती है और फिर वो परमानेंट डैमेज हो जाता है थन, तो फिर लगातार उसका दूध उत्पादन कमा ही रह जाता है। तो इससे आप अपने पशुओं को बचाए रख सकते हैं।